मेन पुजा अर्चना इस नाभी की की जाती है यह माता के दर्शनों के से पहले शेश नाग जी का इस्थान है यहां पर प्रटेक्स रूप से नाग देवता आते हैं दर्शन देते हैं और चले जाते हैं किसी माता बहन को को संतान नहीं होते तो संतान प्राप्ति का माता केश दिल की माननित्त है शेश राक के दर्शन हो सकते है और इनको वह हुए है बहुत मोटे से दिखे थे इनको बहुत ही जादा मोटे से सब्सक्राइब करने नाम लिखा जाएगा कि यूटूब लॉग दारीन शर्मा सो कैसे हो आप लोग सभी अच्छे होंगे भगवान की द्वासे तो सभी को जैश्रियम और जैमाता दी तो हम लोग उट चुके हैं करने जा रहे हैं हम लोग ठीक है और आज नाम बहुत ज्यादा लेट उटे हैं मतला हमें जाना था पहले तो शिप खोड़ी लेकिन वहां का कैंसल हो गया मंदिर वगयर अभी हम हापे भी जाएंगे और मतलब और भी जगह है घुमने की मापी जाएंगे पहले तो भी जाएं वोमिटिंग चालोगे वैसे तो मेरा भी जी खराब हो रहा था क्योंकि टेड़ी मेरी गाड़ी चल रहे है तो सब के वोमिटिंग हो चुकी है अभी दिखात हुमें किस-किस कोई है एह पंकल भई बच गया अभी नहीं हुए हुए है सोमिद भाई आगे बेढ़ के भी हो घुल इनके नहीं है इनके है के इसके नहीं दिखित और मेरे ऋहें य Prett रहा रफिखित शंप पंधे पनलने पर श्रून भी नहीं कि उर्टी नहीं हो ओम स्था कि तो और लोग निकल चुके हैं और साथ में अपने रोईत वाई तो रोईत वह कहां का जा रहे हैं तो आप लोग जम्मू तवी रेलवे स्टेशन से आना चाहते हैं तो वहां से मंदिर के दूरे 50 किलोमेटर है और आप लोग अपनी परसनल टैक्सी ट्रैवलर करके आ सकते हैं नाभा माता मंदिर जी के दशन करने के लिए तो जय माता दी तो गाइस हम आ गए हैं नाभा माता मंदिर ठीक है और हमारे पीछी एड़ा मंदिर तो मुझे लग रहा है थोड़ी बहुत न वो चड़ाई है और हम नीचे पहन के आगए इसके बूट्स अब उतारने पड़ेंगे पहले आदा गंटा तो इसको तारने में लगाओ ये भी पहन किया गई फिर आदा गंटा इसको पहनने में लगाओ तो फलाल अभी जा रहे हैं मंदिर और वाकी हम आप लोगो पर इसका इत्यास मताएंगे इस मंदिर ठीक है तो आभी चलते है ज नाभवा-माठा, मंदिर का एतियास यह गए है कि जब माता सती के शरीर के 51 भाग किये गए ते विष्णु जी के चकरद्वारा जब माता के शरीर का एक हिस्सा यहाँ पर आके गिरा ता जो उकी पेठ की नाभी थी तो तभी से इस मंदिर को नाभवा-माठा का जाता है और दालू अपनी यहां पर बहुत सी आस्ता लेकर आते हैं जैसे किसी के संतान नहीं हो पाती या किसी को अपनी मनुकामना पूरी करानी होती है कोई भी किसी की मनुकामना होती है तो वो माता रानी उसकी सभी मनुकामना पूरी करती है तो चलो चलते हैं वागी आप लोगों को तो बगतो हम लोग जा रहे हैं नहावा मातना मंदिग के अंदर और यहां से आपको ना कुछ ऐसा रस्ता मिलेगा ठीक है थोड़ा उतना चड़ाई है यहां पर और वागी आगी की साइड हम शूट इसले करते हैं तो फिली आर्मी एरिया है तो शूट निकरने देटें ठीक अब भाई उठादे इसको लबार इसो की तरह चोड़ दिये तो गाइस चलते आप इधर की हो ठीक है मंदी जाने कर आस्ता इधर से तो फस्तों हम लोगों ने आप लोगों को बचाए था कि हम नापाबात मंदिर माए हैं जो की इतक्यावन शक्ति में से एक मंदिर है सती माता की यहां पर नाभी किरी थी तो आप लोगों को में दिखाती हो जो कि यह कुफा हैं यहां पर अधिया अधिया कि जैंघ माता दे आपका नावामाता प्राचन काल मंदिर में आपका वी ही पूरा विश्तर जानकारी में बताएंगे यह माताशती का एक प्राचेन काल मंदिर है मातास्ति के नाभी का इस्थान के ओपर मातास्ति के नाभी का हिस्थान इस लिए इनको नाभा माता के नाम से जानते हैं यहांपर पत्रफिर लिद्र को चीजन जे नहीं है उनका कोई दिन वार जिगह टाइम को पिल्कस नहीं कि वह की पर भी आजाते हैं किसी को कोने नुक्षान नहीं पहुंचाते हैं जिसके निचे बहुत सारे की बुले पिंडियों के रूप में अपने आप सीवलिग मनते हैं इसके बाद यहां पर दो तिर्शूल रखे हैं उनके बीच में संकर भगवान जी की परतिमा है जो कि अपने आप नेचुरल परकट है और यहां पर ध्यान से सुनने से पता चलता है कि यहां पर डमरू की आवाज आती हैं यहां पर किसी परकार की कोई ठिसलर नहीं है और माता के गुफा के सामने यह पाहडी जो दीख रही है इसके अंदर उपर से जो जल गिर रहा है यह सब सुद गंगा जल है इस जल की मानिता है कि यह संकर भगवान की एक जटाओं से गंगा बैती है इसको हम गंगा जल क के रोप में काम में लेते हैं और इसी जल को पीने से हमारे श्रीर की कई परकार की बेमारियां दूर होते हैं इस जल को हम जितना मर्जी पी सकते हैं यहां पर जल पीने के लिए गरण करने के लिए यहां पर हमने लोटों की वेवेस्था की गई है यहां पर लोटे रखे वे ह ये हर कोई दर्शनार्ती, हर कोई यात्री इसको भगत गंगा जल के रोपे गरण कर सकते हैं इसी जल की मानिता भी है, एक किसी माता बहन को कोई संतान नहीं होते तो संतान प्राप्ति का माता के जल की मानिता है लेकिन उसके नियम कुछ अलग से हैं वह नियम किस परकार है कि- वह मता बहन अपने घर से जब आती है तो जिन वस्तृत्रों में इधर इस शनान घर में सनान किया जाता है उन वस्तृत्रों को व्हें पहनते नहीं इसलिए उनको दूसरे लेके आने पड़ते हैं ये वही शनान गषा जिसमे वह लेडी जनान करती जिसको कोई संतान बनाय है। टर तर दॐत जननान के ले और जनान वहाहं पहनते नहीं को हुआता है। U से हमस्टख़ति बढ़ उनकी पूजा होती है। उनको समान की आवसेक्ता होती है, वो समान क्या होता है, एक जटावाला नारियल होता है, माता का सिंगार होता है, माता की चुन्नी होती है, और फरूट, गोल फरूट होते हैं, जैसे एपल होगे, या अनार होगे, गोल फरूट होने चाहिए, कोई भी हो, बिना दाग दबे क सब्सक्राइब लगने के लिए बहुत wondersольш Mm अपल जैमाम करते हैं यह लोख लगाने के लिए मता को एक सिल सब्सक्राइब राध पर्ते हैं उसके बाद रगले केश्ट्रार करते हैं 60 जन थे अपर उस माता बेहन को कैसे से इस åtेज समय तोड़ा सा का इस्तेमाल करते हैं कोई पतास अमल के करीब जितना आफसेक्ट अनुसार उससे गंगांजल का में ले जाता है उसी तरीके से उसको भी रात को सोते समय इतना इस्तेमाल करें ताकि वह 31 दिन दको जल का इस्तेमाल कर सके लिए गंड़ के अंदर दूसरा दालके इस सनान किया जाता है दोन्म को ही लेडिस और जैंट को और ज्ट ऑर छों में समें करने के बाद खाली पेट उसको अथा है दोनों इस देट बार इंठ को मानेटा परपा ऑग और गुफा के अंदर राइंगे तो आंदर हमें नाभामाता के धर्शण होंगि के ये सब यहां पर नेरल आकर्क्तिय बनती है है यह गुफा है इस गुफा के अंदर सबहरा अकर्क्तियождения यह सब यह स्यविलिंग जैसे आमनाथ में गुफा बने इस इस परकार निए इस परकार स्युलिंग मना हुआ है जैसे बना हुआ हूं नहों हिरी गणेश बना हुआ, इसी परकार से कही गनेश जी की प्रतिमा बन जाती है, देखो ये ऐसे जारे जी की प्रतिमा बनगी कहीं संकर भग्वान की प्रतिमा बनगी, और यह सब उपार का जो natural है, यह सब natural है, किसी का प्रकार से भार की activity नहीं हो यह, इसमें सब नेटुरल है इसके बाद जैसे हैं अम गुफा के अंदर आते हैं और ये मैनिस्तान नाभा माता का है ये सामने जो माता की परतिमाएं हैं, ये माता का ध्यान करने के लिए परतिमाएं हैं, ये दुरगा माता की, सेरा माता की, ये माता का ध्यान करने के लिए हैं, ये जो पिंडिया हैं, ये भी माता का ध्यान करने के लिए हैं, ये इस नाभी के दाईयों और बाईयों सेड में दोनों जगए पिंडिया हैं, सामने माता की पतिमा है, ये माता का ध्यान करने के लिए है, मैन पुजार अर्चना इस नाभी की की जाती है, यही मैन इस्थान नाभा माता के नाम से कलाता है, इस नाभी की गहराई का पता नहीं चलता, कि ये कितने गहरी है, कितने नहीं, और हम इसका पता लगा सकते हैं क्योंकि इसी की पुजार्पना की जाती है और माता के सक्ति का कोई पता आज तक नहीं लगा सकता है क्योंकि उनकी महिमा एक अपरम पार महिमा है हम लोग आते हैं दर्शन करने के लिए और इसी माता का दर्शन करके हमारी विभीन परकार की मनोकामनाई पूरी होती है खासकर उस माता बहन की जरूर मनोकामनाई पूरी होती है जिसको कोई संतान नहीं हो उसकी जरूर मनोकामनाई मातरानी पूरी करती है उनकी जरूर गोद भरती है बाके तो हर किसी के हर प्रकार की मनोकामनाई पूरी करती है जो नाभा माता में जो अपनी आस्था रखता है अ और माल का अशिर्वात पाते हैं प्रेम से बूर नाभा मता की जय तो यहां पर यह देखो पूरा मंदिर करना इस ट्रैक्चर बना रखा जैसे मंदिर यहां पर कैसे बना था और पहले कैसा तो बाद में कैसे था बीफोर आप्टर तो पहले बीफोर में ऐसा था जिसके आप देखने हैं यहां पर और आफ्टर में ऐसा हुआ जो कि आप लोगों को यह मुर्तिया दिखने हैं यहां पर यह देखो पूरी मुर्ति बना रखें ठीक है और जब यह पहले ऐसा बन रहा था यहां पर यह देखो और इसके बाद में ऐसा बन गया ठीक है ऐसा बनाया गया ये रेट कलर की शेड लगी थी यहां पर पूरी ठीक है उसके बाद में यहां से यह बीफोर में ऐसा था पहले और आफ्टर में इसको ऐसा कर दिया कवर करके पूरा जाल से ठीक है और यहां पर भी यह क्यावन शक्ति पेटों के जो मैंने आप लोगों को बताया था ऐसे देखो और वाकि आप लोगों को यहां पर देखो काली माता और शेरा वाली माता शिप पार्वेती जी गनेज जी और यहां पर है हमारे हालुमान जी और उदर है गुफा तो वाकि सब लोग खड़े हैं यहां पर तो हम लोगों ने दर्शन कर लिए हैं दुफा के लिए तो भगत तो हम लोगों ने दर्शन कर लिए और आप लोगों को भी बता दिने कि कैसे होए कैसे नी और दर्शन तो बहुत जाद अच्छ हो है और ना हमारे भाईयों के ना नाद दिफ्ता के भी दर्शन हो गए थे प्झे लाइक के लिगे लेकिन लड़कों में से किसे को ने दिखें कूई कि हम डर्वात दे उपने अपर यहां बहुत अच्छा लगा हम आएके बागी हम चलते हैं यहां से जय माता दो तो भक्तों हम लोगों ने दर्शन कर ली है और दर्शन तो बहुत जादा वाले अच्छ हुए थे ठीक है अब हम लोग जा रहे हैं स्विंसर लेक ठीक है पटनी टॉप को इन लोगों ने बोला लेकिन टैम ही इतना जादा ह बहुत अच्छा वाला लेकिन एक चीज का मुझे बहुत जादा मतलब की वह शोक हो गई कि जब हम दर्शन करके आए थे हम चारों तो बादे हमें तो में तो पानी है न को पानी भरावा मिलाता और जब फिर यह लोग तीनो भाई मतलब की दर्शन करते तो इनको कुछ अं अच्छा लगा है तो बहुत जादा अच्छा लगा तो मैं आप लोग एक बार प्लीज जरूर आए बहुत अच्छे दर्शन होता है माता रहनी सब की मुराद पूरी करते हैं यहां पर ना बोला जाता है कि जैसे किसी डेडिस को संतान नहीं होती ना तो यहां पर जो जल होता है अगर आप वह घ्रैंड कर लो ना यह वाले जल तो इससे आपको संतान भी हो जाती है ठीक है बहुत अच्छे लेकिन अपर बहुत अच्छे लेकिन अपर बहुत अच्छा लेगा आप लोग एक बार मेरे कहने से जरूर है जाता है कि अबी चल रहे है तो इंसर लेकिन जाएम आता दी है वेक अपर अर्ली मॉनिंस लेक नाइट अपिन नान डिफेंट फ्लाइट वस्तामे ने अवाइट एट